हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अनअकैडमी के let's crack NEET PG पे। मैं आज आपके सामने फिर से जो है toxicology का सेकंड पार्ट लेके आया हूँ। मैं आज मैं आपको जो है जो क्लिनिकल एग्जामिनेशन का जो टॉपिक मैंने लिया था पिछले बार, उसी का कंटिन्यूएशन करते हुए मैं आज आपको सीवीएस, सीएनएस, रेस्पिरेटरी और जीआईटी ये चार के जो है पॉइजन्स, इन चार पे क्या-क्या इफेक्ट कर सकता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों मैं जो स्लाइड्स मैंने बनाई है काफ़ी डिटेल में बनाई है मैंने, ये एक रिकॉर्डेड सेशन है, तो अगर आपको बाद में अगर कोई भी डाउट हो तो आप मेरी लाइव क्लासेस में आप मेरे से सवाल पूछ सकते हैं। फिलहाल मैं ये डिटेल में बना रहा हूँ एक एक स्लाइड, ताकि आपको जो सेकेंड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ से लेकर अगर कोई डीप में नॉलेज चाहता है उन सबको जो है बेनिफिट मिले, इसलिए मैं एकदम डीप जो है डिटेल में स्लाइड में रख रहा हूँ। चलिए स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा अपने बारे में, थोड़ा अनअकैडमी के बारे में बताता हूँ। मेरा नाम है Dr. Ambuj Mittal और मैं West Bengal University of Health Science का एलुमनाई रह चुका हूँ और अपने पास आउट होने के बाद से मैं टीचिंग लाइन से जुड़ गया था और मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को उनकी मंजिल तक पहुँचाया है। तो जैसे मैंने आपको बताया toxicology का आज मैं जो नेक्स्ट पार्ट है वो मैं C N S, C V S, respiratory और जीआईटी इसके ऊपर मैं इफेक्ट बताऊंगा कि इनके इन सिस्टम के ऊपर क्या-क्या इफेक्ट जो है पॉइजन्स करता है। थोड़ा अनअकैडमी के बारे में बताया तो आपको। अनअकैडमी भारत के टॉप एजुकेटर यहाँ पे आपको NEET PG के लिए गाइडेंस देते हैं, मेंटर करते हैं, पढ़ाते हैं आपको। यहाँ पे अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए अलग-अलग एजुकेटर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं और ये एजुकेटर्स अपने फील्ड में एकदम टॉप हैं। यहाँ पे आपको स्पेशल क्लासेस भी मिलती हैं। इन स्पेशल क्लासेस का बेनिफिट ये है कि यहाँ पे जो क्लासेस होती है वो सब की सब लाइव होती हैं, तो ऐसे में अगर आपके कोई भी डाउट है तो आपके on the spot hand to hand आपके सॉल्व हो जाएंगे। अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे आपको मॉक टेस्ट की सुविधा भी मिलती है। इन मॉक टेस्ट के थ्रू आप अपनी नॉलेज का, आप, आप अपनी जो है प्रिपरेशन का इवेल्युएशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे फ्लेक्सिबल शेड्यूल्स मिलते हैं। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे इंटर्न्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे इंटर्न्स का डेली अलग-अलग ड्यूटी आवर्स रहते हैं, तो ऐसे में वो इंटर्न्स जब भी फ्री हों वो हमसे जुड़ सकते हैं। वो अपना खुद का टाइम टेबल बना के वो लर्न अपनी लर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। उनको ऑफलाइन क्लासेस की तरह ट्रैवलिंग में टाइम वेस्ट नहीं करना, उनको जो है क्लास में बैठ के जो है अगर मान लीजिए इंटर्न है, ड्यूटी our चल रहा है तो उनकी क्लासेस मिस होने का डर लगा रहता है, तो ऐसे में यहाँ पे कोई भी दिक्कतें नहीं आएंगी। वो जब भी फ्री हों वो हमसे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज प्रेफरेंस मिलती है, जैसे इंग्लिश है, हिंदी है, मलयालम है, तमिल और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस में आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस के लिए क्विजेस की सुविधा भी है। इन क्विजेस के थ्रू आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर सकते हैं।
जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे लाइव क्लासेस रहती हैं, तो आप यहाँ पे एजुकेटर के साथ चैट कर सकते हैं, आप अपनी डाउट पूछ सकते हैं, आपको उसका आंसर तुरंत मिल जाएगा। यहाँ पे इंटरेक्टिव पोल्स हैं, अगर आप घर पे कंफर्टेबली आप हमारी वीडियो देख रहे हैं और एजुकेटर्स ने अगर मान लीजिए कोई सवाल पूछा और उसके चार ऑप्शन है या पांच ऑप्शन है, तो आप अपने घर पे बैठ के अपने स्मार्टफोन में ही आप अपने ऑप्शन चूज कर सकते हैं और आप जो है क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। यहाँ पे अगर आप बहुत ज़्यादा रिमोट एरिया में भी रहते हैं तो भी आपको घबराने की कोई बात नहीं है, आपको बस इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और आप हमसे जुड़ेंगे। इसका मतलब ये हुआ लर्न एनी टाइम एनीवेयर। आपको बस करना ये है, आपको अपने स्मार्टफोन में Unacademy Learning App को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको सब्सक्रिप्शन लेना है। सब्सक्रिप्शन के लिए भी आपको यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाते हैं, one month, three month, six month, twelve month, twenty four months. अगर मैं इनके सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूँ तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करके अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं, मेरा कोड LIVEDRAM, अगर आप मेरा कोड यूज़ करके सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं और सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो वन मंथ का सब्सक्रिप्शन चार्जेस आपको पड़ता है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, थ्री मंथ का सब्सक्रिप्शन चार्जेस आपको पड़ता है इलेवन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी का, सिक्स मंथ का जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस वो है अठारह हज़ार का, बारह मंथ का जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस वो है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। ऐसे ही अगर मैं ट्वेल्व ट्वेंटी फोर मंथ्स की अगर मैं बात करूँ, यानी दो साल की सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूँ, तो मेरा कोड यूज़ करके L I V E D R A M, मेरा कोड यूज़ करके ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का सिर्फ। तो दोस्तों बहुत ही अच्छे चार्जेस हैं। अगर मैं ट्वेंटी फोर मंथ के चार्जेस की अगर मैं बात करूं तो ये ट्वेल्व मंथ प्लस वन मंथ के सब्सक्रिप्शन चार्जेस के बराबर ही है। तो आपको तेरह मंथ के चार्ज में आपको एकदम दो साल का आपको बेनिफिट मिलता है। तो दोस्तों एक बारी मेरा कोड यूज कर, करके सब्सक्रिप्शन लेके जरूर देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट आपको बेनिफिट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जैसे मैं आपको हमेशा कहते आया हूं कि अपने जब भी पढ़ाई करिए अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी लेके आइए कि yes I can crack it, I can crack NEET PG. हमेशा अपने अंदर ये मोटिवेशन लेके आया करिए। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि पिछले जो वीडियो था उसके अंदर मैंने काफ़ी इंट्रोडक्शन पार्ट मैंने काफ़ी कंप्लीट कर दिया था। उसके अंदर मैंने डेफिनेशंस कराई थी, मैंने उसके अंदर डेफिनेशंस मैंने करवाई थी, मैंने उसके अंदर रेटिंग के बारे में भी बताया था, मैंने मैंने उसके अंदर जो है डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं, उसके अंदर कैसे डायग्नोसिस कर सकते हैं उसके बारे में भी बताया था। और उन डायग्नोसिस के अंदर मैंने आपको जनरल एग्जामिनेशन जनरल एग्जामिनेशन के अंदर मैंने काफ़ी सारी चीज़ें बताई थी, जैसे कि आइज़ के अंदर क्या क्या इफेक्ट कर सकता है, स्मेल क्या क्या आ सकती है, क्या क्या जो है ओरल चेंजेस होते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने उसके अंदर कवर करवा दी थी। तो आज के वीडियो में मैं नेक्स्ट जो टॉपिक जो एग्जामिनेशन लेके आ रहा हूँ वो मैं सी एन एस एग्जामिनेशन में आपके सामने लेके आ रहा हूँ। तो चलिए सी एन एस एग्जामिनेशन के अंदर हमें एक मिनट।
तो आ, पहला हम देखते हैं कि कौन से पॉइजन्स कोमा वाली कंडीशन शो कर सकते हैं। ये मैं इसको एक बारी मैं रब कर देता हूँ, थोड़ा सा गलत लग रहा है। हाँ चलिए, तो सेंट्रल नर्वस एग्जामिनेशन के अंदर कौन से पॉइजन्स हैं जो कोमा कॉज कर सकते हैं, वो है alcohol, carbon monoxide, opium, organophosphate. तो ये सारे poisons can cause coma. Cause of tremors, कौन कौन से पॉइजन्स ट्रेमर कॉज कर सकते हैं? Alcohol, mercury, manganese, cocaine, arsenic. ये सारे पॉइजन जो है ट्रेमर कॉज कर सकते हैं। तो कौन कौन से पॉइजन्स है जो कन्वर्जन्स कॉज कर सकते हैं, वो है cocaine, strychnine, opium, alcohol, calotropis. तो these poison can cause convulsions. कौन कौन से पॉइजन्स हैं जो न्यूराइटिस या फिर न्यूरोपैथी कॉज कर सकते हैं, वो है अल्कोहल, लेड, ऑर्गेनोफॉस्फोरस, मेथेनॉल। तो ये सारे पॉइजन जो है न्यूराइटिस कॉज कर सकते हैं। ऐसे ही मूवमेंट डिसऑर्डर क्या क्या, कौन से पॉइजन्स क्या क्या डिसऑर्डर कॉज कर सकते हैं। स्ट्रिक्निन पॉइजन के अंदर रिजिडिटी आ सकती है, ऑफिस्टोटोनस जो कि काफ़ी फेमस क्वेश्चन है एग्जामिनर्स का, और ट्रीमर्स। तो ये सारी स्ट्रिक्निन पॉइजन के अंदर देखा जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड के अंदर हमें पार्किंसन, पार्किंसनिज्म लाइक सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं, और ऑर्गेनोफॉस्फेट्स के अंदर फेसिकुलेशंस हमें देखने को मिलते हैं। कौन कौन से टॉक्सिक्स हैं जो हेडेक, सरदर्द कर सकते हैं, वो है अल्कोहल, एनिलीन, साइनाइड, टोबैको और नाइट्राइट। तो ये सारे पॉइजन जो है हेडेक कॉज कर सकते हैं। पैरालिसिस कौन कौन से पॉइजन कॉज कर सकते हैं? Arsenic, poison hemlock, curare, lead और मैंगनीज। ये सारे पॉइजन जो है पैरालिसिस भी कॉज कर सकते हैं। कौन कौन से पॉइजन जो है डिफरेंट टाइप ऑफ जो गेट्स हैं वो प्रेजेंट करते हैं। रोलिंग गेट किस किस के अंदर आ सकता है? Alcohol, barbiturate, cyanide depressant, phenothiazine, इन सारे पॉइजन्स के अंदर रो, रो, रोलिंग या फिर स्टैगरिंग गेट देखने को मिलता है। स्टिफ गेट किसके अंदर देखने को मिलता है? ट्रैंक्विलाइजर्स और एस्पिरिन, तो रिजर्पाइन, सॉरी रिजर्पाइन, इन दो पॉइजन के अंदर जो है स्टिफ गेट देखने को मिलता है। डिलीरियम किसके अंदर देखने को मिलता है? हमें कैलाट्रोपिस, धतूरा, कैनाबिस और कोकेन, इन सब के अंदर हमें डिलीरियम टाइप के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। एनसेफेलोपैथी किस किस केस के अंदर देखने को मिलती है? आर्सेनिक, लेड और थैलियम, इन सब के अंदर एनसेफेलोपैथी देखने को मिलती है। पैरेस्थीसिया कंडीशन किस केस के अंदर देखने को मिलती है? Aconite, alcohol, arsenic, cannabis, poison hemlock, ergot poisoning, lead और थैलियम, इन सब के अंदर हमें पैरेस्थीसिया कंडीशन देखने को मिलती है।
टिंगलिंग, टिंगलिंग सेंसेशन किसके अंदर देखने को मिलती है हमें? एकोनाइट, येलो ओलियंडर, साइनाइड और फिनॉल, इन सब के अंदर हमें टिंगलिंग सेंसेशन देखने को मिलता है। एटेक्सिया किसके अंदर देखने को मिलता है? Alcohol, carbon monoxide, lead, lithium, narcotics और थैलियम, इन सब के अंदर हमें एटेक्सिया देखने को मिलता है। साइकोसिस किस के, किस किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलता है? कैनबिस, धतूरा, कोकेन और अल्कोहल, इन सब के अंदर हमें साइकोसिस कंडीशन देखने को मिलती है। तो चलिए दोस्तों, सीएनएस हमारा कंप्लीट हुआ। अब नेक्स्ट आते हैं, अ, सीवीएस। सीवीएस कंडीशन के अंदर आते हैं, तो यानी कि अब हम पढ़ेंगे हार्ट के अंदर हमें क्या-क्या कंडीशन देखने को मिलती है। तो कौन-कौन से पॉइजन्स ब्रेडिकार्डिया शो करते हैं? ऑर्गेनोफॉस्फेट, एकोनाइट, बार्बिचु-, अ, बेरियम, डिजिटैलिस, नियोस्टिग्माइन और पिलोकार्पाइन, इन सब के अंदर हमें ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलता है। तो अब toxic, toxic causes of tachycardia, कौन-कौन से टॉक्सिक जो है टैकीकार्डिया कॉज करते हैं? Carbon monoxide, cannabis, amphetamine, dhatura, poison hemlock और नाइट्राइट, इन सब के अंदर हमें, हमें, अ, टैकीकार्डिया हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों कि हाइपोटेंशन और शॉक किस किस कंडीशन को में देखने को मिलता है हमें। Aconite, arsenic, nitrate, organophosphate, snake bite और, अ, आयरन या फिर फेरिक, अ, पॉइजनिंग के अंदर भी हमें हाइपोटन-, हाइपोटेंशन और शॉक जैसी कंडीशन हमें देखने को मिलती हैं। ऐसे ही हाइपरटेंशन हमें किस किस केस में देखने को मिलती है? एम्फेटामिन, जिंक फॉस्फाइड, एफिड्रिन और क्लोरथाइजाइड, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें हाइपरटेंशन जैसी कंडीशन देखने को मिलती है। टॉक्सिक कॉज ऑफ एरिथमिया या फिर कार्डियक इरेगुलरिटीज हमें किस किस केस के अंदर देखने को मिलती है? Carbamates, aconite, oleander, digitalis, zinc phosphate और लिथियम, इन सब पॉइजन्स के अंदर हमें कार्डियक इरेगुलरिटीज देखने को मिलती हैं। ऐसे ही दोस्तों सर्कुलेटरी कोलैप्स किस किस केस में देखने को मिलेगा? Aconite, barbiturates, carbon monoxide, cocaine, corrosive poison, lead, mercury, nicotine और नाइट्रेट, इन सब के अंदर हमें सर्कुलेटरी कोलैप्स देखने को मिलता है। ऐसे वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन या फिर गैंग्रीन किस किस केस के अंदर देखने को मिलता है हमें? एर्गोट पॉइजनिंग के अंदर, लेड पॉइजनिंग के अंदर, टोबैको, कोकेन और एम्फेटामिन, इन सब के अंदर हमें जो है वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन या फिर गैंग्रीन जैसी कंडीशन हमें देखने को मिलती है।
तो दोस्तों यहीं पे हमारा सीवीएस यानी कि हार्ट के ऊपर क्या-क्या टॉक्सिक इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं वो कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट आते हैं रेस्पिरेटरी। रेस्पिरेटरी कंडीशन देखने को अब देखते हैं कि उसके अंदर हमें क्या, किस पॉइजन्स के अंदर हमें क्या-क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे। तो चलिए रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टार्ट करते हैं। तो कौन-कौन से पॉइजन डिप्सनिया कॉज करते हैं, वो है कार्बन मोनोऑक्साइड, स्ट्रिक्निन, फॉस्फीन और आर्सेन और आर्सिन। तो इन सब पॉइजन के अंदर हमें डिप्सनिया देखने को मिलता है। रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस किस किस कंडीशन में देखने को मिलेगा, किस किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलता है, तो alcohol, opium, organophosphate, snake bite, aconite और बार्बिट्यूरेट, इन सब के अंदर हमें रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस देखने को मिलता है। पल्मोनरी इडीमा जैसी कंडीशन हमें कौन से पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलता है, organophosphorus, organophosphate, chlorine, digitalis, snake bite और ओपियम, इन सब के अंदर हमें पल्मोनरी इडीमा देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों आते हैं ड्राई कफ के अंदर या फिर कफिंग के अंदर कि कौन-कौन से टॉक्सिक्स जो है कफ सिम्टम्स प्रोड्यूस करते हैं, जैसे acid fumes, metal fumes, formalin, chlorine, sul, sulphur dioxide, copper और अमोनिया। इन सब के अंदर कफ, खांसी जैसी चीजें आने लग जाएंगी। ब्रोंकाइटिस किस किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगी, chromium dust, nitrogen oxide, osmium, phosgene, tobacco smoke, aluminium chloride, इन सब पॉइजनिंग के अंदर भी हमें, इन सब टॉक्सिक प्रोडक्ट के अंदर भी हमें ब्रोंकाइटिस जैसी कंडीशन देखने को मिलती हैं। लेरिंगोस्पाज्म हमें किस किस पॉइजनिंग के अंदर देखने को मिलेगी, इरिटेंट पॉइजन, मेटल या फिर फ्यूम, या फिर मेटल या फिर एसिड फ्यूम्स, स्ट्रिक्निन, थायोपेंटल या फिर अमोनिया, इन सब के अंदर हमें लैरिंजियोस्पैज्म देखने को मिलता है। एम्फिसीमा जैसी कंडीशन किस केस में देखने को मिलेगी, टोबैको स्मोक या फिर सिलिका एक्सपोजर, इसके अंदर हमें एम्फिसीमा जैसी कंडीशन देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों यहीं पे हमारा रेस्पिरेटरी, तो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम यहाँ पे खत्म होता है। अब नेक्स्ट आता हूँ जीआईटी कि कौन-कौन से पॉइजन्स के अंदर जीआईटी के अंदर क्या-क्या चीजें हमें देखने को मिलेंगी। तो colour of vomitus in different poisons, यानी कि अगर कोई वॉमिट करता है तो उसके वॉमिट का क्या-क्या कलर देखने को मिलेगा। ब्लू कलर हमें देखने को मिलेगा आयोडीन, ग्रीन कलर हमें देखने को मिलेगा पेरिस ग्रीन, कैनबिस या फिर कॉपर सल्फेट, इन सब के अंदर हमें ग्रीन कलर का वॉमिटस देखने को मिलेगा।
ब्राउन कलर का वॉमिटस हमें देखने को मिलेगा acid, alkali, zinc phosphate, zinc phosphate, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें ब्राउन कलर का वॉमिटस हमें देखने को मिलेगा। ब्लड या फिर हिमेटेमेसिस, यानी कि जब कोई वॉमिट करेगा तो उसके अंदर ब्लड आएगा, तो वो किस किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? Chronic alcoholism, manganese, carbon tetrachloride और थैलियम, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें हिमेटेमेसिस देखने को मिलेगा। डायरिया कौन कौन से पॉइजन शो करते हैं? Arsenic, boric acid, cyanide, food poisoning और आयरन। इन सब पॉइजन के अंदर, इन सब पॉइजनिंग के अंदर हमें डायरिया जैसी कंडीशन देखने को मिलती है। ऐसे कॉन्स्टिपेशन हमें किसके अंदर देखने को मिलेगा? अर्गट पॉइजनिंग के अंदर, कैल्शियम सॉल्ट के अंदर, लेड पॉइजनिंग के अंदर, ओपियम और आर्सेनिक, इन सब के अंदर हमें कॉन्स्टिपेशन जैसे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। गैस्ट्रोएंटराइटिस हमें किस केस के अंदर देखने को मिलेगा? आर्सेनिक, थैलियम और क्रोटन सीड्स, इन सब पॉइजनिंग के कंजम्पशन से हमें गैस्ट्रोएंटराइटिस जैसी कंडीशंस हमें देखने को मिलेंगी। एब्डोमिनल पेन जो है caustic poisoning, cholinergic agent, cocaine, iron और सैलिसिलेट, इन सब पॉइजनिंग्स के अंदर हमें एब्डोमिनल पेन जैसी चीजें हमें देखने को मिलेगा, यानी पेशेंट जो है एब्डोमिनल पेन जो है सिम्टम शो करेगा। मेलिना किस केस में आएगा? अल्कोहल, एंटी एंटीकोएगुलेंट्स, कोरोसिव और आयरन, इन सब के अंदर मेलेना जैसी कंडीशन देखने को मिलेगी। Poisons producing distension of abdomen, ये किस केस में देखने को मिलेगा? एंटीकोलिनर्जिक्स और कास्टिक, इस केस के अंदर हमें डिस्टेंशन ऑफ एब्डोमेन जैसी चीज देखने को मिल सकती है। चलिए नेक्स्ट आते हैं poisons producing ileus, anticholinergic, barium, botulinum toxic, lead और थैलियम। थ्रस्ट किस केस के अंदर ज्यादा, प्यास किस केस के अंदर पेशेंट को लगेगी? आर्सेनिक, एट्रोपिन, कोरल हाइड्रेट और लेड, इन सब पॉइजनिंग के अंदर पेशेंट थ्रस्ट जैसी चीज यानी कि प्यास उसको ज्यादा लगने लगेगी। पॉइजन्स प्रोड्यूसिंग डिस्फेजिया, तो कैम्फर, कैरोसिव, हाइड्रोजन सल्फाइड और मैरीन एनिमल बाइट, इन सब के अंदर जो है डिस्फेजिया जैसी कंडीशन देखने को मिल सकती है। तो पॉइजन्स प्रोड्यूसिंग ओडाइनोफेजिया, तो किस पॉइजन्स के अंदर हमें ओडाइनोफेजिया देखने को मिलेगा? कैम्फर, कोरोसिव, हाइड्रोजन सल्फाइड और स्कॉर्पियन स्टिंग, इन सब के अंदर हमें ओडाइनोफेजिया देखने को मिलेगा। पेनक्रेटाइटिस हमें किस किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? कॉपर, जिंक, ऑर्गेनोफॉस्फेट और मिथेनॉल, इन सब पॉइजन्स के अंदर हमें पेनक्रेटाइटिस जैसे सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों यहीं पे हमारा जीआईटी टॉपिक भी खत्म हुआ। तो दोस्तों आज का जो वीडियो था उसके अंदर मैंने जो है सीवीएस, मैं यहाँ पे लिखता हूँ। तो आज का जो वीडियो था उसके अंदर मैंने सी सी एन एस, एक मिनट इसको मैं अच्छे से लिख देता हूँ मैं। तो आज का जो टॉपिक था उसके लिए मैंने सी एन एस एग्जामिनेशन, मतलब सी एन एस के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी, किस पॉइजन्स के अंदर हमें क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, सी एन एस माफ किया सी वी एस यानी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। तो सीवीएस कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के अंदर हमें किस किस कंडीशन के अंदर टैकीकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया जैसी चीज़ें मैंने आपको बताई थी, किस किस पॉइजन्स के अंदर हमें ये सारे जैसे सिम्टम्स हमें दिखाई देंगी। फिर नेक्स्ट मैंने बताया था रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी के अंदर मैंने जैसे आपको बताया था कि किस किस के अंदर जो है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस वगैरह चीज़ें देखने को मिलेंगी, वो सारी चीज़ें बताई थी। फिर मैंने जीआईटी, इसके अंदर जैसे पेनक्रेटाइटिस, वॉमिटस का कलर, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी। तो दोस्तों यहीं पे आज का ये टॉपिक मैं सेशन ख़त्म करता हूँ। नेक्स्ट जो मैं सेशन लेके आऊँगा उसके अंदर मैं बताऊँगा कि जो है ईयर के अंदर चेंजेस क्या-क्या हो सकते हैं, या और भी मतलब पूरा मैं जो एग्जामिनेशन है कि कौन सा पॉइजन्स क्या-क्या चीज़ें शो कर सकता है, मैं वो सारी चीज़ें मैं कवर करवा दूँगा। और फिर उसके बाद उसकी जो नेक्स्ट वीडियो होगी उस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि ट्रीटमेंट कैसे हो सकता है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो एंड करने से पहले, your determination to success is everything, यानी कि जैसे मैं कहता हूं कि आप कितना डिटरमाइंड हैं, आपका डिटर्मिनेशन कितना है, आपका जो गोल है, आपको जो मोटिव है, उसका आप कितना, आ, कितना ईमानदारी के साथ आप उसके अंदर बढ़ रहे हैं, तो उस वो चीज़ ही डिसाइड करेगी आपको सक्सेस की। तो जैसे कि मैं छोटी-छोटी चीज़ें मैं आपको जैसे कहते आया हूँ कि जब भी आप पढ़ाई स्टार्ट करते हैं तो हमेशा अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी लेके आइए कि हाँ मैं क्रैक कर सकता हूँ neet pg जैसा एग्जाम, मैं आराम से इसको क्रैक कर सकता हूँ, I can crack it, I can crack NEET PG. अपने अंदर हमेशा ये मोटिवेशन लेके आया करिए।
आप, आप अगर डेली 8 से 10 घंटा अगर पढ़ाई करते हैं तो उसको दो पार्ट में डिवाइड कर लिया करिए, 4 से 5 घंटे का एक स्लॉट, उसके अंदर आप पूरी थ्योरी कवर कर लिया करिए, और फिर उसके बाद 4 से 5 घंटे का जो नेक्स्ट स्लॉट होगा उसके अंदर आप एमसीक्यूज या फिर टेस्ट जैसी चीज़ें आप दीजिए। तो ऐसे करके आप जो है बहुत ही आसानी से आप जो है, जो है अपना एमबीबीएस का सिलेबस आप अपना 4 से 5 मंथ के अंदर आप कंप्लीट करते हुए आप अपना रिवीजन स्टार्ट कर सकते हैं। अप्रैल का महीना चल रहा है ये, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, पूरे 9 महीने बचे हैं। अभी भी आप 4 से 5 महीने के अंदर आप अपना एमबीबीएस का कोर्स ख़त्म करके और फिर आप अपना रिवीजन स्टार्ट कर सकते हैं, और रिवीजन भी आप 2 से 3 बार रिवीजन आप कर सकते हैं। तो दोस्तों जो है अपना डिटर्मिनेशन हम हमेशा अपना स्ट्रॉन्ग रखिएगा, ज़्यादा अपना टाइम वेस्ट मत करा करिएगा। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, 1 घंटा पढ़ाई करने के बाद जो है 2 से 3 घंटा वो रेस्ट के नाम पे टाइम वेस्ट करते हैं। हमेशा ये सारी जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं इसको अवॉइड करिए। मैं एक चीज़ जो और कहते आया हूँ कि आप जो अपना जो टेस्ट देते हैं उसको 3 बजे से लेके आप अब उसको टेस्ट 3 बजे दिया करिए। अगर आप शाम के जो आप दोपहर के 3 बजे अगर आप टेस्ट देते हैं, कोई ग्रैंड टेस्ट अगर आप देते हैं, कोई ग्रैंड टेस्ट अगर आप देते हैं डेली, अगर आप इस चीज़ की अगर आदत बना लेते हैं, शाम को 3 बजे से अगर ग्रैंड टेस्ट देते हैं तो neet pg का जो एग्ज़ाम होता है वो 3.5 घंटे का होता है। तो ऐसे में आपको एक अभी से ही आपका जो है रूटीन सेट हो जाएगा कि आप जो है इसी रूटीन में आप आ जाएंगे। लोगों को क्या होता है कि दिन में खाना खाने के बाद उनको सोने की आदत होती है, तो ऐसे में अगर आप मान लीजिए डेली अगर अपनी ये गंदी आदत मेंटेन करके रखते हैं खाना खाने के बाद सोने की, रेस्ट लेने की, तो ऐसे में क्या होगा, जब एग्ज़ाम टाइम आएगा तो एग्ज़ाम ज़्यादातर ठंड के टाइम में होता है, वैसे दिन छोटा होता है उस टाइम पे, तो ऐसे में क्या होगा कि आपको उस टाइम पे एग्ज़ाम टाइम में नींद आने की जो है एक चीज़ हो सकती है। तो इसलिए मैं ये हमेशा एडवाइस करता हूँ आप लोग को कि अपना जो एग्ज़ाम है आप अभी से आदत बनाइए 3 बजे से ग्रैंड टेस्ट देने की। इससे होगा ये आपका पूरा एमबीबीएस का आपको एक तरीके से रिवीजन भी होगा और उस हिसाब से देखा जाए तो आपकी जो है रिवीजन के साथ साथ आपकी एक, एक अच्छी आदत भी पड़ जाएगी कि आपको 3 बजे से जो 3.5 घंटे का जो टेस्ट होगा उसकी एक आपको आदत सी पड़ जाएगी। अगर आप अभी से आदत डालते हैं तो आपको जो है एग्ज़ाम से पहले आपको अचानक से अपना जो है अपना जो टाइम टेबल है उस जो आपका जो शेड्यूल्स है उसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लोग क्या करते हैं कि जो साल भर का जो शेड्यूल है उसको एग्ज़ाम से पहले अचानक से चेंज करते हैं, अचानक से उनकी बॉडी उस चेंज से ढल नहीं पाती है, एग्ज़ाम का टेंशन, अचानक से शेड्यूल में चेंज, इन सब चीज़ें एग्ज़ाम से पहले ना हो। इसलिए मैं आपको ये एडवाइस करता हूँ कि हमेशा जो ये टेस्ट है उसको शाम को 3 बजे से उसको देना स्टार्ट करिए ताकि ये आपकी एक अच्छी आदत पड़ जाए।
दोस्तों एंड करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारा जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। हमारा जो चैनल है let's crack NEET PG, अगर आप इसको सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो इससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और इससे आप हमारी कोई भी वीडियो आपकी मिस नहीं होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए, और भी ज़्यादा अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। उसके अंदर और भी ज़्यादा मैं इमेजेस रखता हूँ, स्लाइड्स रखता हूँ, टेबल रखता हूँ, तो इससे आपकी जो नोट्स हैं वो नोट्स भी आपके काफ़ी अच्छे बनते हैं। अगर आप मेरा सब्सक्रिप्शन के टाइम पे कोड यूज़ करते हैं L I V E D R M, ये कोड यूज़ करके आपका जो है एडिशनल टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर मैं एग्जांपल के तौर पे ट्वेंटी फोर मंथ्स के अगर मैं सब्सक्रिप्शन चार्जेस की बात करूं तो उसके चार्जेस हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज़, लेकिन अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं L I V D R M तो ये आपको पड़ेगा ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ का सिर्फ, आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ देने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही दोस्तों अगर मैं ट्वेल्व मंथ्स के सब्सक्रिप्शन चार्जेस की अगर मैं बात करूं तो उसके चार्जेस हैं ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड मेरा कोड यूज़ करने के बाद। तो दोस्तों काफ़ी अच्छे चार्जेस हैं। अगर मैं किफ़ायत के तौर से देखूं तो 24 मंथ्स का जो चार जो कोर्स है सब्सक्रिप्शन चार्जेस है वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि 24 मंथ के कोर्स में जो प्राइस है वो आपकी जो प्राइस बैठ रही है वो 24 month 12 months plus one month का जो सब्सक्रिप्शन चार्ज थे वो थे 4500। तो आपको तेरह मंथ थर्टीन मंथ के सब्सक्रिप्शन चार्जेस में आपको दो साल, दोस्तों देखिए दो साल का आपको सब्सक्रिप्शन कोर्स आपको मिलता है। तो इसलिए दोस्तों ट्वेंटी फोर मंथ का एक बार आप सब्सक्रिप्शन लेके देखिए, आपके तेरह मंथ के चार्जेस में आपको दो साल के आपको पूरा आपको सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बारी चैनल पे आप जो है सब्सक्रिप्शन लेके देखिए, आपको हंड्रेड परसेंट आपको बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों कोरोना वायरस का काफ़ी फैल रहा है भारत जैसे देश में, जहाँ पे अभी 14 अप्रैल तक लॉकडाउन घोषित किया गया है। आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने आप को सेफ रखिए, प्रिकॉशन लेके चलिए। अपना हम लोग डॉक्टर्स हैं, हमारा कर्तव्य बनता है कि ऐसे टाइम पे हम नेशन को सर्व करें, हम अपना बेस्ट से बेस्ट दें ताकि हमारी वजह से किसी भी पेशेंट को कोई तकलीफ ना हो। हमेशा ये कोई भी गंदी र्यूमर फैलने से बचाइए, आप जो अच्छी जो बातें हैं उसको हमेशा प्रमोट करिए। कोई अगर आपको मिलता है, जैसे किसी के फेस पे अगर अगर वो रोड पे निकला है और वो गलत तरीके से जो है चल रहा है या प्रिकॉशन वो लेके नहीं चल रहा है, हमेशा उसको मोटिवेट करिए कि ये आप गलत कर रहे हैं। हमेशा मास्क लगा के रखिए, घर जाके भी हैंड वॉश करिए, सोशल डिस्टेंसिंग थोड़ा सा मेंटेन करके रखिए। ये सारी चीज़ें जो हमसे रिक्वेस्ट की गई है वो आप लोग भी जो है ज़्यादा से ज़्यादा जितना अगर आप अवेयरनेस फैलाएंगे, अच्छा अच्छी बातें आप फैलाएंगे, उतना ज़्यादा ये हम लोग इस संकट से दूर आ पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं पे एंड करता हूं, तब तक के लिए थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा जितना भी ये एग्जामिनेशन है, जितने भी बॉडी पे इफेक्ट है वो मैं कवर करवा दूं। थैंक यू दोस्तों।